Hello guys, this Lokesh, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल electricalassignment. तो आज जैसे कि हमने थंबनेल देख लिया है, हम डिस्कस करने वाले हैं transformer का वर्किंग प्रिंसिपल क्या होता है। ठीक है, ये एक इंटरव्यू बेस्ड क्वेश्चन है, हमारे इंटरव्यू में बहुत बार पूछ लेता है। तो जल्दी जाके पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और घंटी को जरूर दबा दीजिए ताकि आगे आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए आपको ज़्यादा टाइम लेते हुए शुरू करते हैं। तो देखिए <clears throat> transformer में हमारा होता क्या है, पहले इसके एक एक्यूरेट डेफिनेशन देख लेते हैं, क्योंकि क्या होता है कि इंटरव्यू में हमारा ना हमें बहुत सारी डेफिनेशन पता है कि ये करता है, लेकिन इंटरव्यू में हमें एक डेफिनेशन, एक्यूरेट डेफिनेशन बतानी होती है। ठीक है, तो एक्यूरेट डेफिनेशन बता देता हूँ मैं आपको कि हमारा transformer क्या है। तो आपका बोलना है सर transformer एक स्टेटिक डिवाइस है सबसे पहले। ठीक है, transformer एक स्टेटिक डिवाइस है। स्टेटिक डिवाइस क्या होता है, जो कि स्थिर होता है। ठीक है, अपनी जगह पे फिक्स होता है। transformer होता है वो एकदम एक जगह पे उसका एक बेस बना दिया जाता है, उस जगह पे फिक्स होता है। ठीक है, second, transformer is a static device जो क्या करता है, it transfer, जैसा कि इसका नाम ही शो कर रहा है transformer. ठीक है, transfer energy, electrical energy we can say. ठीक है, energy from one circuit to other. ठीक है फ्रेंड्स, तो हमारा transformer क्या करता है, हमारी एनर्जी को ट्रांसफर करता है एक सर्किट से दूसरे सर्किट में। ठीक है, एक हम बोल सकते हैं कि जो हमारा transformer है वो हमारा क्या करता है, एनर्जी को क्या करता है, स्टेप अप करता है। ठीक है, एंड स्टेप डाउन करता है। ओके फ्रेंड्स, <clears throat> ये भी हमारा काम होता है इसका, transformer का। तो ठीक है, ये तो हो गया हमारी इसके एक्यूरेट डेफिनेशन, अगर कोई भी आपसे इंटरव्यू में पूछ लेता है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं एक बार इसकी छोटी सी कंस्ट्रक्शन के बारे में। मेन हमारा मोटिव है इसका प्रिंसिपल, बट आपको छोटा सा बता देता हूँ कंस्ट्रक्शन के बारे में सिंपली होता क्या है। तो देखिए कुछ इस टाइप का ये होता है। ठीक है, यहाँ पे इसकी प्राइमरी वाइंडिंग होती है, यहाँ पे इसकी सेकेंडरी वाइंडिंग होती है। अब जो प्राइमरी वाइंडिंग के टर्न्स हैं, यहाँ पे होता है number of turns primary, number of turns secondary. ठीक है, एनपी का मतलब है, एनपी हो जाएगा number of turns of primary के, ठीक है, और इसके एनएस का हो जाएगा किसके, सेकेंडरी के। ठीक है, अच्छा अब देखिए प्राइमरी में हम क्या करते हैं, प्राइमरी में हम अपना कनेक्ट कर देते हैं कोई जो हमारा मतलब आ रहा है जहाँ से, वो यहाँ से हमारा निकल जाएगा प्राइमरी से। सेकेंडरी में हम क्या करते हैं, कोई भी लोड कनेक्ट कर देंगे या फिर कुछ भी जहाँ पे हमें देना है, या फिर मान लीजिए हमें ट्रांसफर ही करना है तो उसको सेकेंडरी में कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, अच्छा अब देखिए इसमें क्या होता है कि एनपी का मैंने आपको मतलब बता दिया, एनपी एनएस का। ठीक है, अब यहाँ पे हमारा करंट फ्लो होगा। ठीक है, IP, और यहाँ पर करंट कौन सा फ्लो होगा, IS, secondary का करंट और प्राइमरी का करंट, ठीक है। तो एक छोटी सी इसकी कंस्ट्रक्शन होगी जो है, ये होती है कोर, ठीक है। कोर हमारा किसका बना हुआ होता है, ये बना हुआ सॉफ्ट आयरन का। इसके अंदर बेसिकली पतली पतली स्ट्रिप्स होती हैं, मतलब हम कह सकते हैं पतली पतली पत्तियां होती हैं जिनसे मिलके बना हुआ होता है, ठीक है। ये कोर बनी हुई होती है। और जो वाइंडिंग है वो हमारी कौन किसकी होती है, हमेशा हमारी किसकी होगी, कॉपर की होगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो छोटी सी इसकी कंस्ट्रक्शन थी। मेरा हमारा मोटिव है प्रिंसिपल का ऊपर, तो हम प्रिंसिपल देख लेते हैं इसका क्या है। देखिए तो इसका प्रिंसिपल किस प्रिंसिपल पे बात करता है ये पूछ लेते हैं इंटरव्यूअर। तो हमें बताना है सर ये हमारा mutualinduction पे काम करता है, ठीक है, ये हमारा mutualinduction पे काम करता है। मैं आपको बता देता हूँ कि transformer से रिलेटेड हमारे जो 90% क्वेश्चन पूछे जाते हैं हमारे transformer से रिलेटेड पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आप ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। तो हमारा प्रिंसिपल क्या हो गया इसका, mutualinduction. मैं आपको बता दूँ कि mutualinduction में एक्चुअली में होता क्या है। तो देखिए ये हमारा मान लीजिए transformer है, ठीक है। तो transformer में अच्छा एक चीज़ और कि हम transformer में ना हम हमेशा कौन सी सप्लाई देते हैं, हमेशा देते हैं एसी सप्लाई 50 हर्ट्ज जो अपने इंडिया के अंदर है। इसका मैं रीज़न बताऊंगा आपको कि <clears throat> AC हम क्यों देते हैं, ठीक है। तो इसके ऊपर मैं चाहूँगा कि एक अलग से वीडियो बना दूँ, आप अगर मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में तो मैं एक अलग से इसके ऊपर वीडियो बना दूंगा कि एसी क्यों होती है, डीसी क्यों नहीं होती है, ठीक है। तो चलिए अब देख लेते हैं इसका प्रिंसिपल क्या कह रहा है कि अगर हमारा मान लीजिए यहाँ से एसी फ्लो हो रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, ये अपनी जो कोयल है, कोयल हमारा क्या बनाएगी, फ्लक्स बनाएगी, ठीक है। अब ये फ्लक्स क्या है, ये पूरा ऐसे जुड़ा हुआ है, तो फ्लक्स हमारा यहाँ से ट्रैवल होता हुआ कहाँ पे जाएगा, ये पूरे में ऐसे सेकेंडरी में लिंक हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से फिर ये ऐसे रिटर्न हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा फ्लक्स, ठीक है। और ये जो होगा, ये जो फ्लक्स होगा इसको बोलते हैं रिटर्न फ्लक्स, ठीक है। ये हमारा रिटर्न फ्लक्स हो गया क्योंकि हमारा रिटर्न होकर वापस आ रहा है, ठीक है, नाम ही शो कर रहा है रिटर्न फ्लक्स, ठीक है, वापस आ रहा है। अच्छा अब देखिए हमारा हो क्या रहा है, जो ये दोनों वाइंडिंग है ये हमारे इलेक्ट्रिकली कनेक्ट नहीं होंगी, ठीक है। इलेक्ट्रिकली का कनेक्ट होने का मतलब कि जैसे हमारा इलेक्ट्रिकली कनेक्ट होने का मतलब होता है, जैसे मान लीजिए एक वायर है, इससे हमारा दूसरा वायर किसी भी टर्मिनल के थ्रू, या फिर हम कह सकते हैं जैसे ऐसे वायर डायरेक्ट ऐसे कनेक्ट हो इलेक्ट्रिकली, ठीक है, जिसमें सप्लाई डायरेक्ट ऐसे पास हो जाए। लेकिन इसमें सप्लाई पास नहीं हो रही है, इसमें क्या पास हो रहा है, इसमें हमारा फ्लक्स पास हो रहा है, ठीक है। ये फ्लक्स के थ्रू हमारा इन दोनों वाइंडिंग्स के बीच में कॉन्टेक्ट बन रहा है, ठीक है। यहाँ हम डायरेक्ट इसको, इसके वायर को इसके साथ कनेक्ट नहीं कर रहे हैं, ठीक है ना। अब चलिए इसके बाद हमारा आता है कि यहाँ पे कनेक्ट हो गया। अब इस फ्लक्स जो यहाँ पे लिंक हो चुका है हमारा, इसके कारण क्या होगा, ये जो वाइंडिंग है इसमें हमारी क्या होगी, एक EMF induce हो जाएगी। EMF means electromotive force. Electrical जो सर्किट होता है हमारा, इलेक्ट्रिकल जो सर्किट होता है उसके अंदर तो हमारी होती है EMF electromotive force, और जो मैग्नेटिक सर्किट होता है उसके अंदर हमारी होती है MMF magnetomotive force. ठीक है, ये बात का आपको ध्यान रखना है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं कहाँ पे EMF induce हो गई। ठीक है, EMF induce हो गई, जिसके कारण से क्या होगा, हमारा यहाँ पे करंट फ्लो होने लग जाएगा। अच्छा, एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि हमारा जब यहाँ प्राइमरी में हमारा गया, ठीक है, अब देखिए प्राइमरी में जाने से यहाँ पे फ्लक्स जनरेट हुआ। फ्लक्स कैसे जनरेट होता है, जब हमारा करंट जब जाता है तो उसकी जो जैसे हम जानते हैं कि AC के अंदर हमारी ऐसी सप्लाई फ्लो करती है, ठीक है, हमारा प्लस में भी होता है, यहाँ पे माइनस में भी होता है। तो जो चेंजमेंट हो रही है ना, इसके कारण क्या होगा, हमारा यहाँ पे फ्लक्स इंड्यूस हो जाएगा। ठीक है, यही हमारा रीज़न है कि हम DC को यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि DC में हमारा कांस्टेंट रहता है। ठीक है, DC हमारा कांस्टेंट रहता है तो DC में हम इसमें नहीं दे सकते। ठीक है, अच्छा, हम यहाँ पे AC दे देंगे तो AC क्या करेगा, ये प्राइमरी कोइल है, ये अपना फ्लक्स इंड्यूस करेगी। ठीक है, ये यहाँ से लिंक हो जाएगा, सेकेंडरी फिर अपना फ्लक्स इंड्यूस करेगी। अब देखिए इसमें क्या होता है कि कुछ इसमें थोड़ा बहुत माइनर हमारा लीकेज फ्लक्स भी होता है। लीकेज फ्लक्स क्या होता है, लीकेज फ्लक्स होता है, मान लीजिए कोइल है, ठीक है, मैं आपको समझा देता हूँ। मान लीजिए जैसे मैं आपको एक बार डायग्राम बना देता हूँ। जैसे मान लीजिए ये जो हमारी प्राइमरी वाइंडिंग है, मान लीजिए ये हमारा फ्लक्स जनरेट कर रही है यहाँ पे, ठीक है, ये ऐसे जनरेट कर रही है। तो देखिए यहाँ जो फ्लक्स था वो तो हमारा, चलिए मान लीजिए यूज में आ गया, ठीक है, यहाँ पे जो फ्लक्स था वो तो यूज में आ गया, लेकिन जो साइड में जो है फ्लक्स बचा है, ये वाला जो पोर्शन है वो क्या है, वो हमारा कहलाएगा लीकेज फ्लक्स। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये होता है हमारा लीकेज फ्लक्स। आगे बात समझ में, अगर पूछ जाते हैं लीकेज फ्लक्स क्या होता है तो आपको ये बता देना कि सर जो वेस्टेज ऑफ फ्लक्स होता है, जो हमारे यूज में नहीं लिया जाता है, उसको हम बोलते हैं लीकेज ऑफ फ्लक्स। ठीक है, चलिए अब हमारा हम कहाँ पे थे, इसकी वर्किंग थे। तो हमारा क्या हुआ था, यहाँ पे इसने अपना फ्लक्स इंड्यूस कर लिया, हमारे फ्लक्स जाके इससे लिंक हो गया, इसने सेकेंडरी ने अपना फ्लक्स इंड्यूस कर लिया, उससे क्या हुई, हमारी EMF induce हो गई, इससे हमारा transformer काम करता है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं स्टेप अप और स्टेप डाउन, उनमें मतलब क्या माइनर सा डिफरेंस रहता है, तो मैं थोड़ा सा आपको बेसिक बता देता हूँ कि देखिए स्टेप अप जो होगा, ये सिंपली इनके नाम ही जैसे शो कर देते हैं कि हमारा मोस्ट ऑफ the चीज़ें जो होती हैं उनके नाम से ही हमें पता चल जाती हैं। जैसे मान लीजिए स्टेप अप है तो ये हमारी बेसिकली इनकी वाइंडिंग्स पे डिपेंड करता है, जितने नंबर ऑफ टर्न्स जिस वाइंडिंग में ज़्यादा होंगे वो हमारा स्टेप अप या डाउन हो जाएगी। जैसे मान लीजिए प्राइमरी में हमारी नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा है एज कम्पेयर टू सेकेंडरी, तो ये कौन सा हुआ, ये हो गया स्टेप डाउन, क्योंकि हमें क्या लेना है, सेकेंडरी से आउटपुट लेनी है। ठीक है, तो हम टोटली किस पे डिपेंड करते हैं, सेकेंडरी पे डिपेंड करते हैं, बट सेकेंडरी किस पे डिपेंड करेगी, सेकेंडरी करेगी प्राइमरी पे डिपेंड।
ओके फ्रेंड्स, आई बात समझ में? तो ये हमारा हो गया। तो हमारा ये कौन सा हो गया, ये हो गया स्टेप डाउन हो गया। अगर हम स्टेप अप की बात करें तो हमारा क्या है, प्राइमरी में हमारी कम होंगी लेकिन सेकेंडरी में हमारी ज़्यादा होंगी, ठीक है। तो ये कौन सा हो जाएगा, स्टेप अप हो जाएगा, ठीक है। बस ये हमारा बेसिक सा डिफरेंस था स्टेप अप और स्टेप डाउन में। और ये पूरा हमारा वर्किंग प्रिंसिपल है, ठीक है, कि हमारे यहाँ पे फ्लक्स जनरेट हुआ प्राइमरी में, वो लिंक हो गया सेकेंडरी में जाके, सेकेंडरी से हमारा ईएमएफ इंड्यूस हो गई। हाँ, ये बस आपको चीज़ मेन जो याद रखनी है वो ये याद रखनी है, अगर कोई भी आपको इंटरव्यू पूछता है तो आपको शॉर्ट में बता देना है कि सर हमारा जो Transformer होता है वो हमारे mutualinduction पे काम करता है, ठीक है, हमारा mutualinduction, ये आपको याद रखना है। ओके फ्रेंड्स, तो हो गया हमारा Transformer की बेसिक प्रिंसिपल हमारा जो था, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, और चलिए बने रहिए हमारे साथ इसी साथ, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।